वेल्कम बैक तो मैं न्यू व्लोग तो जैसे कि आप सभी जानते हैं अभी बहुत ही जोडो सोडो से बारिश चल रही है और बाहर अभी भी बारिश होई रही है सब अभी हम लोग घर में पैक है यार पता नहीं फिर भी अच्छानक से मुझे फीवर पकड़ लिया कर रात औ चलब ही तो अभी है बहुत फीवर तो दवाएत में ले रहूं तो मैं अभी यही भोलना चाहूंगा आप भी प्लिस स्वस्त रहो और मस्त रहो तो प्योग हमे को तो मैं मा स्वथ लगांकि जो महांऊं ताकि किसी को नहीं हो यहां पे और और अभी हम लोग खेल रहे हैं अवर खालता हूं और कुछ शोट में आपको दिखा दूंगा कीलास में कॉन जिता है यह मैं आपको दिखा दूंगा में इसक्रीन में सबसे पहले में देखो घर के आंदर गुसने आला सबसे पहले मैं हूं यहां पर मैं गुसा हूं सबसे पहले मैं गुसा हूं बता प्रोवन्दा कोने मैं हूं मैं दोस्तों मेरी दो दो गोटी घुस गई यहां पे और यह देरे यह गई अंदर वाँ तो फिर मुआ का मिला मैं तो फास गया मेरा दोदो गुस गया लेकिन सबसे पहले है अब यहां पे मेरी गुस गई यहां पर है एक और तीन गुस गई है मेरी तीन गुस गई है अब बस मेरी जीत होने ही वाली है पापा बस मेरे पीछे पीछे आ रहे यार पापा का भी टेंचन है रणू का भी है मैं तो कर्दी दीती तीन नहीं मेरी गोटी मर गई वापार है के अंदर घुस गई मैं तीन जीतने आलपावक माने रहें दोन जा रहें लेके वहाद अब देखते हैं जीते का कौन अपने वहादे रन्नु का एक नहीं आना चाहिए नहीं नहीं हाँ चाहर आया चाहर सबके फाइट हो रहा है यहां पर मेरी ग्रीन गोटी है जो तीन बेभी जीतने वाली है मैं किसी के हाथ चुनी पापा पापा जीत जाएंगे यह हर बार पापा ही क्यों जीते हैं अब मैं सेकंड आउंगी अर्यार यह हर बार पापा जीते ह मैं को पता है लास्त मैं आउंगा भाइया तु मेरे यल्लो गोटी लेगा अब तु वीनर होगा अच्छा मैं बुलू गोटी लूंगा ना तब होंगा पापा का गोटी लग्की है पापा है अदे मेरे को घर में कुसा दिये हैं अजी तरे खोद मैं अभी ऐसे दुआ के रख इतने वाला हूं वाम में पापर फरस्ट आया है बेबी सेकंड आई है और ठट कॉन आता है रेखते हैं रन्नु जब तक अंदर नहीं कुसेगी तब तक मेरी गोटी भी नहीं को पता है तकर का मैच एक बस सही है मेरे को एक एक लाजो भाई एक लाजो भाइवान जी एक ल आए हूं मेरे रन्नु हमेशा की तरह लूसरिया बन गई बंदरिया बेबी यह क्या है यह पापा का हुडी क्यों पहनी है तू इत्ती अजीब देगे पगली ठंड में कुछ भी पहली है इस तो देखो सुबे से साम हो गई पर बारिश रुखने का नाम ने लिया और पर हम लोग खेल रहे हैं अभी गोटी कैज गेम जिसे हमारे पापा ने बनाया है यह बच्चों है अज वारसात में एक बढ़िया गेम है तो देखो यह है जिसे क्या होता है गोटी हैं मार्बल, मार्बल के मैंने कितने ट्वाइंस लिये, देखो, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 से खिलना कासे होता देखो, ये गोटी गिरेगी नीचे, मगर इसमें से कुछ गोटियों को कैच भी लेना है, कैच कैसे लेना है, कैच लेना है, इस तरीके से, ये तुमारे हाथ में आ गई, ये हाथ में आ गई गोटी, अब इसे कैच लेना है, इसे हाथ दूसरे हाथ से नहीं पकड़ना है, इसे कैच लेना है, ये, ये मैंने ले लिये कैच, अब इसमें से ये गोटी नीचे नहीं रखनी चाहिए, इसमें से एक भी गोटी को कोई भी चूस कर लेना है, और उसे ए यह उठाने जैसे मैं अब देखो फिर से दिखाता हूं समझ रहा है यह उठाया हमने तो कुछ इसी टाइप का गेम है पापा का यही खेल रहे हैं अभी हम लोग देखो यहां पे गद्दे वद्दे भी लग गया है पूरा यहीं हॉल में और सुबे से टीवी चलू ही है लग सभराते कंबल तक्या सब ला दिए यहीं पे अनो सब सब को अपने वच्पन का गेम सि करे मंभी हमारा खाना बनारे धे हैं उन्हान बनाती ऑर आपको दिखाती है थो यहन्हां हमारी वनारी है लिटि चोखा लिटि चोखा खाओंगे गरम करता ए बहुती बढ़ी आ यहां खाएंगे आज तो दिन में और रात में और यहां पर देखो आप अगरे मैं भी खेलूंगा तो हमारे बच्चे अब प्रेक्टिस करेंगे रेड़े शलो पहले हमारे ब्लॉगर यह देखे हमारा ब्लॉगर आप अपल आपकि यहां चाइं ची खूव शका अप्रों। 7 कहारी अमिज़倒ा यहां वाया यहां बड़ोगर की बहाएन एक बीन ही आया एक बीनी आया एक बीनी आया छीटिंग है फिर से ब्लांगar की छोटी बेहन फ्लांगर की छोटी बेहन चल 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 छल यह देखो यह तो पूरा ईथ भी है पूरा गेम को यह उखाण भी है और मैं फिर से तो चल चल चलो यह हार गया अब मैं दिखाता हूं अब मैं दिखाता हूं अब मैं दिखाता हूं लो अरे मार्बल्स देड़ो देखो यह हाथ के पंजे हमारे बड़े है इसलिए आपको आशाला करना होगा मगद गेम ठोड़ा सा कॉंसेंट्रेट वाला है इसे यह से लिए भी कहशा भी जरदी है कहरेता है लाल लाल एक भी नहीं नहीं आया है अब बोलो मैं दो उठाओ कि एक दो नहीं हो पाया थोड़ा से एक ठक शुड़िया मगर गेम कैसा है बताओ बड़िया बड़िया एदम जबरदा इसे कुछ कहते हैं यह हमारे बच्पन का गेम है अब बच्चों के साथ तो खिलना ही पढ़ेगा तो गाइस यहां पे देखो अभी हम लोग खा रहे हैं लिट्टी चोखा लिट्टी वसर चोखा नहीं बनाई मम लिट्टी खा रहे हैं और यहां पर हमारा भी बूत वाला मूवी चल रहे हैं जो हम लोग देख रहे हैं बूतिया मूवी और लिट्टी शो का इंज्वाइ कर रहे हैं